भारत के खानों में जो खास बात हैं यहां के मसाले दरसल भारत के मसालों में स्वास्थ्य वर्धक बहुत सारे लाब होते हैं अगर आप इन मसालों का सेवन ठीक मातराई सही धंक से करेंगे तो कोई भी बिमारी खत्म हो सकती हैं आपके किचन में बहुत सारे मसाले पाए जा जिनका प्रयोग्या महत्वा आप नहीं जानते होंगे यह खाने को लजी जतों बनाते ही हैं साथ ही इसमें बहुत सारे गुन भी पाए जाते हैं हेल्दी मसाले आपके किचन में ही मौजूद हैं आपको केवल इनके फायदों के बारे में जानने की जरूरत है मसालों की ये जानकारी आप यहाँ इस आर्टिकल में पढ़ेंगे जीरा, सबसे पहले बात करते हैं जीरे की जो हर सबजी में डिलता है और हर सबजी का स्वाद भी बाता है जीरे के छोटे-छोटे बीज आपकी सेहत के लिए काफी जरूरी है इन छोट-छोटे बीजियों में भरपूर मातरा में फाइबर होते हैं जो आपकी पाचन क्रिया को ठीक करता है पेट के मरीजों को अपनी सबजी में जीरे का उपयोग करना चाहिए जी रात वचा के लिए भी काफी फाइदे मंद है इसमें मौजूद एंटी ऑक्सीडेंट, एंजाइम्स, विटामिन और खनिज लवन्ट वचा को हैल्दी रखते हैं जीरे का इस्तेमाल आपको अवश्य करना चाहिए जीरे के एंटी एजन्ट गुन जुर्रियों को आने से रोकते हैं और यह मोटापा घटाने के भी काम आता हैं हल्दी, जी हाँ हल्दी आपकी सेहत के लिए बेहत फाइदे मंद होती है इसे प्राकृतिक एंटियोकसीडेंट्स माना जाता हैं जो आपके चोट को हील करती हैं और इम्यून सिस्टम स्ट्रोंग बनाती हैं आपकी स्किन में होने वाली बीमारी में हल्दी का इस्तेमाल काफी फाइदे मंद होता है एक चुट की हल्दी की कीमत हर किसी को नहीं पता होती है जबकी ये एक चुट की हल्दी में आपको जीवन भर स्वस्त रखने के गुन होते हैं एक ग्लास दूद में एक चुट की हल्दी डाल कर पीने से हड़ियां मजबूत होती हैं और इससे आपको दर्द में भी बेहत फाइदा होता है और आपकी तवचा भी हेल्दी बनती है हल्दी में मौजूद एंटीसेप्टिक गुन होते हैं आफके चेहरे के मुमहासों को ठीक करता है और जुर्रियों से भी निजात दिलाता है काली मिर्च वजन घटाने में बेहत फाइदेमंद होती है इसमें मुलेरिया से बचने के गुन होते है शरीर को स्वस्थ और तवचा को सुन्दर बनाए रखने के लिए काली मिर्च का इस्तेमाल करना बेहत फाइदेमंद होगा हर घर के किचन में काली मिर्च मौजूद होती है इसमें मौजूद एंटी आक्सीडेंट शरीर से सभी तरह के टॉक्सिंस को बाहर निकालता है जिससे शरीर में किसी तरह की बीमारी जन्म नहीं लेती इसका पेस पैक भी काफी कारगह है चेहरे की गंदकी और मेल को साफ करने के लिए काली मिर्च के फेस पैक को स्क्रब की तरह इस्तेमाल करें इसके अलावाए हब बालो काला करने और बालो की सुंदरता बाने के लिए बहुत फायदामंद होती है इसलिए इस मोटापे को कम करने के लिए दालचीनी का इस्तेमाल करें आपको करना ये है कि बस एक गलास दूद में एक चमच दालचीनी पाउडर डाल कर पियें इससे एक महीने में मोटापा कम होता है ये एक गर्म मसाला है जो कब्स भी ठीक करता है इसके अलावा इसके लेप से चेहरे के पिंपलेस भी खत्म हो जाते हैं इसमें मौझूद एंटी आक्सीडेंट, मिनरल्स और विटामिन्स शरीर के रक्त के प्रवाह को ठीक रखते हैं जिससे खून साफ रहता है सौफ, औरल कैंसर से बचने का अजू कुपाए है सुब को खाने से औरल कैंसर तो होता नहीं है साथ ही यह कई प्रकार के और भी बिमारी से बचाव कर रता ही रोजाना खाने के बाद सौफ चबाने से औरल कैंसर का खत्रा नहीं होता और खाना भी अच्छे तरीके से पच्चता है इसके अलावा यह माउत फ्रेशनर का काम भी करता है यह खाने के स्वाद और खुश्बू को भी बढ़ाता है आप सौफ को पानी में उबाल ले फिर थंडा होने पर इसे पीले इस पानी से खून साफ रहता है और चेहरे पर चम पर निखार पाने के लिए क्या करें अगर आपकी तवचा में दाग धबे हैं तो आप इसको जायफल से दूर कर सकते हैं चेहरे पर या फिर तवचा पर पड़ी जाईयों को हटाने के लिए आपको जायफल को पानी के साथ पत्थर पर गिसना चाहिए और गिसने के बाद इसका लेप बना लें और इस लेप का जायों की जगह पर इस्तेमाल करें इस से आपकी तवचा में निखार भी आएगा और जायों से भी निजात मिलेगी हमारे द्वारा दी गई जानकारी को पहले करके देखें उसके बाद अगर आपको हमारा ये तरीका पसंद आएं तो हमें कमेंट दवारा जरूर बताएं और हमारे चैनल को वह अगली वीडियो देखने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हाश्मी.com चैनल और हाँ बेल की हेल्थ संबंधी जानकारीयों की वीडियो सबसे पहले देख पाएं